हेलो अब्रिवान अज़ अब देखने वाले हैं इंपोर्टेंट गाइडलाइन्स जब मोटर वाइरिंग करेंगे यह पावर वाइरिंग ठीक है इंडस्ट्रियल एलेक्ट्रिफिकेशन के टम में तो यहां पर अब लोग क्या-क्या इंपोर्टेंट गाइडलाइन्स हमारे लिए दिया गया है यह हम लोग फॉलो कर सकते हैं यहां पर देखेंगे तो जैसे बात करें अगर हम एलेक्ट्रिक मोटर्स की ठीक है तो यह हमारे डेली लाइफ में ठीक है जाए वो डॉमेस्टिक अप्लिकेशन हो कामसिल अप्लिकेशन हो या इंडस्ट्रियल एरिया में गर हम देखे तो electric motors का हमारे life में काफे importance है बहुत जादा use है ठीक है हर एक वो drive हर एक वो machine ठीक है जहां पर mechanical motion का requirement होता है तो वहां पर हम लोग motors का employment करते हैं तो यह motors आपका AC motor हो सकता है ठीक है जिसमें हम लोग AC supply देंगे यह DC motor हो सकता है जिसमें as the input हम लोग DC supply देते हैं ठीक है तो motor आपके AC यह DC power को receive करेगा और mechanical output में यह convert करता है ठीक है तो mechanical output यह mechanical energy in terms of अगर हम ठीक है ऐसे tools जहां पर आप motor को employ करते हैं like compressors, fan, tools, washing machines ठीक है तो different machines या drives जहां पर हम motor का employment करते हैं तो यहां पर as हम mechanical energy उनको provide करते हैं तो यह motor के help से कर सकते हैं ठीक है अब जो motor है ठीक है तो motor को अगर हम suppose AC supply दे रहे हैं तो AC supply आप single phase दे सकते हैं या three phase दे सकते हैं ठीक है तो यह जिस्ट एक introduction part है कि motor का किस तरीके से हमारे life में importance है, applications है ठीक है in terms of voltage, current, कैसे operate कर रहा है तो अगर हम AC phase की बात करें तो हम three phase दे सकते हैं as well as single phase ठीक है तो जैसे अगर हम अपने fans जितने भी domestic appliances हम लोग single phase वहां पर motor use करेंगे, industries में बात करें ठीक है commercial application के लिए तो obviously हम high rating के साथ three phase में जाते हैं ठीक है तो three phase जब हम बात करते हैं तो यह हम लोग पहले भी देखे थे आपका three phase जो होता है तीनों एक दूस्रे से 120 degree electrically phase shift होता है ठीक है तो हर एक phase R, Y से 120 degree phase shift होगा ठीक है, Y का B से होगा B का R से होगा तो तीनों एक दूस्रे से 120ग डिगरी brush shift में होता है, अब जो motor में हम लोग wires करते हैं, वो three phase है तो उसमें हम आम लो, including phase हम लो न्यूट्रल भी देते हैं सिंगल phase है तो two wire system होगा आपका, तो phase है neutral है आप use करेंगे तो हम जो motors यूज रहे है तो इसका जो wiring है यह प्रफर ली तरीके से होना चाहिए प्रफर तरीके से होना चाहिए ताकि वह अपने desired motion को या desired output तो हमें provide कर सके तो इसके लिए इसका wiring प्रफर तरीके से होना बहुत जरूरी है तो इसके लिए हम लोग हमारे पास कुछ guidelines है rules है हम लोग points का consider का सकते हैं that is checking the voltage rating of the motor तो यह important है कि जब हमें ratings पता होगा motor का एधर current के term में voltage के term में ठीक है what के term में voltage rating ठीक है या फिर voltage या current rating तो इसके help से हम लोग काफी चीजे जो हम motor wiring में accessories या फिर equipment materials use करने वाले हैं तो उसका हम selection बहुत easy तरीके से कर सकते हैं like आप जो cable या फिर wire यूज करने वाले हैं जब motor का rating पता होगा तो हम आसे current का value निकालेंगे and maximum current करी करने वाला cable and wire हम यहां पर select कर सकते हैं चिक है तो आप यह voltage rating कहां से चेक करते हैं motor का तो जो manufacturing company होती है तो यह manufacturing company हम कोई भी product purchase करते हैं तो उसके details या उसके specifications को वहाँ पर शो किया वा रहता है ठीक है कोई भी product हो तो same manner में अगर हम motor भी purchase करते है किसी manufacturing company से तो आप manufacturing company उस motor motor की सारी details आपको name plate के साथ available कराती है ठीक है एक motor plate आप अगर motor देखे होंगे तो motor में आपको name plate मेलेगा और उस name plate में आपको voltage rating होता है maximum current rating होता है कि load जो connect करेंगे motor के साथ वो कितना maximum current draw करेगा कितना maximum voltage rated voltage पर operate होगा चिक है साथ साथ इसमें power factor भी होता है motor का connection connecting points भी आपको दिया वा रहता है कि कितने वायस का use करना है और कौन से point को positive terminal देना है कौन से point को negative ठीक है थाकि यह proper आपका rotation को specify कर पाए तो इस तरीके से आपको different parameters आपको name plate में दिया रहता है तो उसी name plate के help से हम लों voltage का rating motor का find out कर लेंगे सब्सक्राइब करते हो कार बैटरी तो उसमें 12 वोल्ट लिखा रहेगा उसे तरीके से आप किसी heavy machine के लिए यूज करने जा रहे हो तो 5 horsepower या 10 kilowatt 5 kilowatt ठीक है तो kilowatt या फिर horsepower में आपको rating मिल जाएगा ठीक है तो वो भी आपका voltage rating हो गया और उसके according आपको voltage rating भी दिया रहेगा ठीक है नेक्स्ट जो हम लोग determine करेंगे that will be the rotation ठीक है तो rotation यानि कि वो anti-clockwise rotate कर सकता है और clockwise ठीक है दो ही direction है rotate करने के लिए circular motion में तो यह भी आपका जो name plate या face plate होगा ठीक है वहाँ पर आपको यह direction mention होगा क्यों किस terminal को suppose आप single face मोटर ले रहे हैं जिसमें आप 2 point connect करेंगे positive and negative phase and neutral ठीक है तो कौन से point में आपको 2 point है ठीक है तो कौन से टर्मिनल को face देना है कौन से टर्मिनल को neutral देना है और वो इस तरीके से जब आप देंगे तो यह कौन सा two हो गया और यह point one हो ठीक है तो point one को suppose बोला गया है कि अगर आप positive देते हैं point two को आप negative देते हैं तो यह आपका clockwise rotate करेगा ठीक है तो आपको clockwise rotation चाहिए तो आप इस convention को follow करेंगे otherwise आप terminal change कर देंगे तो यह आपको rotation भी change हो जाएगा तो यह आपको generally हर एक मोटर में इस तरीके का प्रोविजन नहीं होता है कि आप terminal voltage terminal को change करके आप rotation change कर सकते हैं ठीक है तो अलग-अलग type के motors में आपको अलग-अलग process follow करना पढ़ सकता है rotation को change करने के लिए ठीक है तो दूसरा आपका rotation के टर्म में आपको दिया वार रहेगा establish the direction of motor rotation ठीक है तो manufacturer information यानि की name plates में जो हम लोग जाएंगे तो वहाँ पर आपको ठीक है rotation के बारे दिया वा रहेगा हम लोग वहां से find out कर लेंगे and the information should direct one motor wire be attached to one of the three power phase available and the other motor wire be attached to electrical neutral ठीक है तो यह rotation find out करने के लिए आपको दो point होगा जिसमें से एक को आप three phase अगर आपका supply है ठीक है two terminal वाला motor अगर आप use कर रहे है यानि के single phase वाला motor तो आप three phase में से कोई भी एक phase आप motor के एक point को देंगे and दूसरा point आप देंगे neutral को count the motors being driven by three phase input power to line neutral configuration ठीक है यह हम लोग line neutral configuration में connect करके motor को drive कर सकते है attempt to power attempt to balance the power being drawn from each three phase available so that neutral line is carrying as little current as possible ठीक है तो अगर हम three phase system use कर रहे है three phase motor यूज कर रहे है तो three phase आप input देंगे ठीक है and एक neutral होगा तो यहाँ पर क्या है आपका जब three phase है तो three phase में current आपका ज्यादा होगा ठीक है that means कि total current जाएगा neutral में ठीक है यानि कि आप in is equal to लिख सकते है ir plus ib plus ryb ठीक है तो ryb तीनो phase में जो current flow कर रहा होगा उन तीनो का sum आपको क्या मिलेगा neutral के current के equal मिलेगा ठीक है तो जब हम लोग three phase connection करते हैं तो यह आपको ध्यान में रखना होगा कि हम इस तरीके से connection करें या जो हम जिस rating का motor ठीक है opt कर रहे हैं तो उसमें जो total current आपका neutral से flow होने माला होगा वो ठीक है आपका कम से कम हो ठीक है ताकि जो भी fault या फिर unbalance का case हाएगा ठीक है वो motor में इसको इसके performance को affect ना करें तो इस चीज़ का में ध्यान रखना है कि क्योंकि neutral current आपका total current पूरी circuit का carry करेगा तो हमें उसे जितना low हो सके उतना maintain करके रखना है fourth one जो हम guideline ध्यान में रख सकते हैं that is use wire strippers available at hardware and electrical supply stores ठीक है यह जो हम लोग stripper से strip करेंगे तो यह strip का आपको length दियावा है it should be half an inch ठीक है यह maximum आपका minimum half inch का होना चाहिए ठीक है जो कि आप insulation को remove करते है wire में से और आप wire के motor के points को connect करेंगे ठीक है तो यह आपका आप insulation के साथ नहीं कर सकते हैं आपको सिर्फ conductor से connect करना होता है तो आप उस insulation को remove करेंगे यह आप इस length को consider करते हुए ठीक है और यह सारे points को हम लोग consider करते हुए किसी motor का हम लोग wiring शुरू कर सकते हैं अब suppose एक three phase motor अब लेते हैं तो three-phase motor को आपको wiring करना है ठीक है , तो सबसे पहले हमे क्या करना होगा, कि confirm करना होगा कि motor जो अब अब वह three-phase 1-phase 3-phase motor है तो वो AC motor ही होगा क्योंकि 3-phase आपका AC में ही available होता है ठीक है तो 3-phase AC motor है यह आप confirm कर लेंगे यह confirmation के बाद आप motor के जो motor का name plate होगा वहां से आप ठीक है जो भी information होगा उसको read कर लेंगे ठीक है एन 3-phase है इसको check करने के लिए आप motors का 3 connecting points दूढ़नेंगे ठीक है तो यह आप easily इसमें 3-phase supply दे पाएंगे next point हम लोग क्या करेंगे confirm from the motor phase plate the operating voltage ठीक है आप voltage rating वहां से read कर लेंगे the motor will require from the power distribution ठीक है जो power जो input आप दे रहे हैं उसमें सो वो कितने voltage पे operate करेगा यह आपको name plate से पता चलेगा ठीक है second में हम लोग direction find out करेंगे किस direction में anti-clockwise or clockwise motor run करने माला यह name plate में आपको connection terminal से पता चलेगा ठीक है and उसके according manufacturer's information should explain the needed wiring to make the motor turn in a particular direction ठीक है किसी particular direction में rotate कराने के लिए किस तरीके का connection करना है वो आपके manufacturing company आपको इस तरीके का information देती है next point we should consider that is attach the motor power leads ठीक है फिरम लोग क्या करेंगे wire लेंगे wire stripper के help say insulation हटाएंगे ठीक है and उसको sleet को हम motor का जो भी connecting points होगा वहाँ पर connect कर लेंगे and lastly हम उसको input power दे देंगे ठीक है and यह आपका wiring complete होगा आप इस चेक कर सकते हैं कि desired जो जिस तरीके से manufacturing company ने name plate में information दिया है उसके according यह rotate कर रहा है या नहीं और अगर नहीं कर रहा है तो आप जो connections है उसको change कर सकते है reverse कर सकते है जैसे अगर आपने ryb दियावा है and ryb को आप sequence में connect करते हैं तो आपका clockwise rotate करना चाहिए था ऐसा company ने आपको बताया ठीक है but in case अगर यह rotate को alternate करके change करके आप यह desired rotation ना gain कर सकते है यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया हुआ है that is efficiency and full load के versus में ठीक है तो हम लोग जितना भी motors यूज करते है ठीक है तो इसका efficiency rotating parts है तो obviously इसका efficiency 100% तो नहीं होगा ठीक है तो इसका efficiency average अगर देखे तो यह 75% तक का होता है इसका efficiency 75-80% ही होता है ठीक है इससे कम भी होगा लेकिन maximum आपका 75-80% का आपको efficiency मिलेगा इस तरीके के motors में तो यह 75% efficiency भी आपको कब मिलेगा जब आप जो rated load है ठीक है यह rated load that means कि maximum load आप कितने watt का connect कर सकते हैं यह आपको name plate में देगा तो उस rated load के according जब आप उसका 75% to 80% आप connect करते हैं तो आपका efficiency 75-80% आपको मिलता है ठीक है एन जैसे जैसे आप 50% की तरफ जाएंगे यानि कि 50% of total rated load आप connect करेंगे तो यह आपका efficiency भी decrease होता वाजाएगा तो आपको good efficiency अगर चाहिए तो आप rated load का maximum ठीक है परसेंटेज आप connect करेंगे यह जाए आपको यहाँ पर ग्राफ में दिखाया गया है यह आपका 60 to 80% तक का load जब आप connect करते हैं that is optimum load हम लोग बोल सकते हैं ठीक है यह वाला पाट तो यह जब आप 60 to 80% of the rated load full load का 60 to 80% connect करते हैं तो यह आपको efficiency कुछ इस तरीके का मिलेगा maximum efficiency आपको मिलेगा ठीक है acceptable operating range यानि की 40 to 100% of the rated load जब आप connect करेंगे ठीक है तो efficiency आपका थोड़ा सा decrease होगा ठीक है क्योंकि आप जो load है वो हम लोग कम कर रहे हैं and 20 to 100% 120 यानि कि आप और भी low load की तरफ जा रहे हैं तो efficiency आपका बहुत ही कम हो जाता है ठीक है तो हम कोशिश करेंगे कि 60 to 80% के range में यानि कि optimum load को हम connect करें यह आपका जो ग्राफ दिया हुआ यह फुल लोड वसेज efficiency आपको दिया हुआ है ठीक है तो अगर आपका जो मोटर है वो बहुत low rating का 1201 HP का है ठीक है तो यह आपको इसका जो efficiency होगा ठीक है आपको जो कर्व मिलेगा यह वाला मिलेगा ठीक है आप अगर rating और बढ़ाते हैं 1.5 से 5 HP तक जाते हैं तो आपको सेकंड वाला जो कर्व है वो मिलेगा ठीक है तो इसी तरीके से आप जब 10 में जाते हैं 10 HP आपने वाट इस रेटिंग बढ़ा दिया तो आपका थोड़ा सा और इप्रूव होता है ठीक है मोटर आपका और भी एफिशेंटली वर्क करेंगा 15-25 HP में जाएंगे ठीक है तो यह आपका और यह वाला मिलेगा तो इस तरीके से आप जैसे जैसे रेटिंग बढ़ाते जाते हैं मोटर का तो आपका जो एफिशेंसी है ठीक है वो इंप्रूव होता हुआ जाता है इंपुट पावर मिजरमेंट मोटर के लिए हम लोग कैसे करते हैं ठीक है सबसे पहले तो हम लोग डारेक्ट रीड मेथाड यानि की जो आपका नेम प्लेट में आपको दिया हुआ वहां से हम पावर का रेटिंग पढ लेंगे ठीक है जो कि आपका वाट में दिया हो सकता है या HP में आपको गिवन होगा एंद फिर हम यहां पर कुछ रिलेशन्शिप है इसके अपॉर्डिंग हम इन्पुट पावर कर सकते हैं ठीक है तो इन्पुट पावर आप वी इंटू पार फैक्टर इंटू रूट 3 ठीक है ठीक है 3 पेस के लिए हम लोग रूट 3 लेते ह होता है ठीक है वोल्टेज रेटेड वोल्टेज लेंगे ठीक है आरमिस वैलू होता है यानि कि जो आपको नेम प्लेट में दिया रहता है आप ध्यान देंगे जो भी आपका नेम प्लेट में करिंडिया वोल्टेज का वैलू दिया रहता है वो हमेशा आपका आरमिस तो यह आप पावर जो आपको मिलेगा किलो वाट में तो इस तरीके से आप इस रिलेशन्शिप से आप पावर फाइंड आउट कर सकते हैं आपको अगर वोल्टेज रेटिंग, करेंट रेटिंग, पावर फैक्टर यह सारा कुछ आपको नेप लेट में गिवन होता है दूसरा आपको इस तरीके से आप निकाल सकते हैं ठीक है रेटेड लोड फूल रेटेड लोड आपको किलो वाट में फाइंड आउट करना है तो अब इस तरीके से आपको हपी का वैल्ली उसमें दिया रहता है एच्पी के टम में जनरली मोटर का रेटिंग दिया हो रहता है तो एच्पी इंटू 745 ठीक है वाट में कनवाट करने के लिए आप पल्टिप्लाई करेंगे और डिवाइड बाइफिशेंसी ठीक है तो एफिशेंसी का फॉर्मुला आप लोगो पता होगा आउट्पूट पाउ़र बाइइण पाउट होता है तो एफिशेंसी इंटू इंपूट आप लेंगे तो आप आट्पउट डिवाइड बाइफिशेंसी ठीक है तो आउट्पूट That मेंस की जो रेटेड पावर होगा that means कि maximum हम कितना load connect कर सकते हैं output side में तो यह आप लेंगे HP का value ठीक है and watt में calculate करना है तो इसको हम 745 watt से multiply कर लेंगे and दोनों का relation आपको यहाँ पे दिया हुआ है ठीक है PIN P rated load ठीक है तो यह आप इस तरीके से यहाँ से find out कर सकते हैं ठीक है तो यह था कुछ guidelines and considerations कि हम लोग motor का wiring करना हो तो हम लोग क्या steps follow कर सकते हैं and input power हम लोग किस तरीके से calculate कर सकते हैं using direct read method कर देटे कर सकते हैं